Hello friends, I am S B Singh और आज नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है the French revolution. सो इस French Revolution में हम सत्रह सौ नवासी से लेकर के सत्रह सौ निन्यानवे के बीच में होने वाले सभी घटनाक्रमों की जानकारी लेंगे। इस चैप्टर में हम आपको बताएंगे कि उस समय फ्रांस में सोशल पोजीशन में क्या चेंज आए, इकोनॉमिकल पोजीशन में क्या चेंज आए और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पॉलिटिकल सिचुएशन में क्या चेंज आए। तो हम इस पूरे घटनाक्रम की जानकारी इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं चैप्टर की तरफ। सो, चलते हैं French Revolution की तरफ। The French Revolution. अब सबसे पहले अगर हमने French Revolution की बात की है तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये जो फ्रेंच, it means France है, ये है कहाँ। तो हम बात करेंगे इसके लोकेशन की कि फ्रांस की लोकेशन क्या है, क्योंकि सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है ना कि फ्रांस है कहाँ। क्योंकि सबसे पहले अगर किसी ने आपसे पूछ लिया कि आप French Revolution पढ़ रहे हो but where is the France, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये तो हमें पता ही नहीं। तो हम बात करते हैं फ्रांस के लोकेशन की। तो फ्रांस आपका वेस्टर्न यूरोप, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप इसको देख सकते हैं कि ये कहाँ पर है, ये आपका वेस्टर्न यूरोप में है, राइट। अब वेस्टर्न यूरोप में तो है, लेकिन किसके आसपास है, तो हम बात करते हैं इसके कुछ अलग से जो भी इसके बॉर्डर कंट्रीज़ हैं उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको लेके चलते हैं इसके ईस्ट साइड। ईस्ट की अगर बात करते हैं तो ईस्ट में यहाँ पर आपको इटली मिलेगा। इटली के अलावा आपका स्विट्ज़रलैंड, आप सबको पता है कि स्विट्ज़रलैंड आपका जो है इसको बहुत सुंदर माना गया है, तो डेफिनेटली इसके बारे में आपको बता दूं मैं, स्विट्ज़रलैंड। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसके वेस्ट की पोजीशन की, तो वेस्ट में आपका अटलांटिक ओशियन आपको मिलेगा। उसके बाद अगर मैं नॉर्थ की पोजीशन की बात करता हूँ तो नॉर्थ में आपको यहाँ पर मिलेगा जर्मनी। हिटलर के बारे में आपने सुना होगा, तो जर्मनी। और इसके अलावा आपको वहाँ पर मिलेगा बेल्जियम, राइट। ये हमने इसके नॉर्थ की बात की। अब आपका बच जाता है कौन सा पार्ट, साउथ। तो साउथ में ये स्पेन, आपका स्पेन मिलेगा। तो ये है आपके फ्रांस की लोकेशन की, राइट। अब हमने फ्रांस की लोकेशन की बात कर ली। अब हम बात करते हैं यहाँ पर फ्रांस के आगे की डिटेल की, और सबसे उसमें इम्पॉर्टेंट है आपका French Revolution, कि आखिर हम French Revolution कहते किसको हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है रेवोल्यूशन, what is revolution, ये रेवोल्यूशन वर्ड क्या है। तो रेवोल्यूशन की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका change, revolution it means change in what, politically change हो आपका, फिर आपका इकोनॉमिकली चेंज हो, या फिर या फिर आपका सोशली चेंज हो, right. So change about politics, about economics, about social, this is called your revolution. तो अब हमने बात की है French Revolution की, तो अब हम बात करते हैं रेवोल्यूशन की। रेवोल्यूशन में आपको मैंने बताया, मैं बताता हूँ कि जो changes, revolution it means changes, changes in what, politics, politically change, then social change और इकोनॉमिकल चेंज। अगर इन सिचुएशन में चेंजेज आता है और बहुत बड़ा चेंजेज आता है तो हम उसको कहते हैं रेवोल्यूशन, जिसको हिंदी में कहते हैं क्रांति। बट हम पढ़ रहे हैं the French revolution. तो French Revolution it means the series of event between seventeen eighty nine to seventeen ninety nine. कहने का मतलब क्या हुआ कि सेवनटीन एट्टी नाइन से लेकर के सेवनटीन नाइंटी नाइन के बीच में जितने भी पॉलिटिकल, सोशल या इकोनॉमिकल चेंजेस हुए हैं उनकी पूरे घटनाक्रमों को हम कहते हैं French Revolution. Now अब हमने French Revolution की बात कर ली, लेकिन French Revolution स्टार्ट कहाँ से हुआ? कहते हैं कि जब कोई चीज़ स्टार्ट होती है तो उसका कुछ ना कुछ बेस होता है। तो अब हम पढ़ते हैं French Revolution की स्टार्ट कहाँ से हुई। तो इससे पहले कि French Revolution में आए हम हम बात करेंगे वहाँ पर जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी, और पॉलिटिकल सिचुएशन में सबसे पहले हम बात करेंगे वहाँ पर किंग की। तो किंग की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर किंग के तौर पे थे वहाँ पर Louis XVI. अब आप कहेंगे सर Louis XVI कौन सा वर्ड हुआ? डेफिनेटली ये क्वेश्चन माइंड में आ जाता है, क्योंकि लुइस तो ठीक है सिक्सटीन, इसका मतलब ये था कि ये एक ऐसी जनरेशन थी जो शुरू से चली आ रही थी। लुइस फिफ्टीन हुए थे इसके पहले, लुइस फोर्टीन हुए थे इसके पहले, तो इसीलिए इसको इनको कहा गया Louis XVI. अब Louis XVI की अगर बात करते हैं तो ये एक एब्सोल्यूट मोनार्क थे। एब्सोल्यूट मोनार्क मीन्स जिसे कहते हैं मनमाना शासन। तो मैंने बात की है एब्सोल्यूट मोनार्क, इसका मतलब जो अपने मनमाने शासन के लिए प्रसिद्ध थे। या आप इसको एक वर्ड और जोड़ सकते हैं जिसको कहते हैं डेस्पोटिक रूल। डेस्पोटिक मतलब बिल्कुल बिना किसी रोक टोक के, इसका मतलब उनको किसी तरह की कोई रोक टोक नहीं थी, वो एक लग्जीरियस लाइफ जीते थे, किंग लुइस जो था वो ट्वेंटी इयर्स में ही उसकी मैरिज कर दी गई थी, ट्वेंटी इयर्स में ही, और वो मैरिज हुई थी Marie Antoinette के साथ, जिसकी हम बात करें Marie Antoinette. Marie Antoinette की अगर बात करते हैं तो वो भी एक बहुत कॉन्साइट, अनवाइज, कॉन्साइट का यहाँ पे मतलब अहंकारी, अनवाइज मतलब जैसे कहते हैं ना जिसकी बुद्धि ना हो या बहुत होशियार ना हो, और बहुत ही एक्स्ट्रावेजेंट वुमेन कही जाती थी, जिसे कहते हैं ना खर्चीली। तो किंग लुइस की बात करें या Marie Antoinette की बात करें, दोनों ही बहुत लग्जीरियस लाइफ जीना पसंद करते थे, राइट। सो हमने किंग की भी बात कर ली। अब किंग और क्वीन के बाद बचता कौन है? और वो बचते हैं आपके other society member, right. Other society member की बात करते हैं अब। तो अगर हम सोसाइटी डिवीज़न में बात करें फ्रांस में, फ्रांस के सोसाइटी डिवीज़न में आपको ले चलते हैं। अभी हमने बात की पॉलिटिकल, अब हम बात करेंगे सोशल। तो सोसाइटी जो फ्रांस में थी वो थ्री पार्ट में डिवाइड थी। सबसे पहले की अगर हम बात करें तो उनको कहा गया क्लर्जी। इसके बाद जो सेकंड स्टेट कही जाए उसको कहा गया नोबेल्स। और जो थर्ड स्टेट की हम बात करें, थर्ड स्टेट में आपके सारे बाकी बचे हुए लोग, लाइक अभी मैंने बताया ना कि सोसाइटी आपकी थ्री पार्ट्स में डिवाइड थी, क्लर्जी, नोबिलिटी और थर्ड स्टेट में। अब हम बात करते हैं कि आखिर ये क्लर्जी क्या थे। क्लर्जी उनको कहा गया जो रिलीजियस मैटर से इन्वॉल्व करते थे, लाइक आपके चर्च की बात करते हैं, चर्च में पोप की बात करते हैं, और बिशप वगैरह जो होते थे वो आपके क्लर्जी में आते थे। अगर हम नोबेलिटी की तरफ चलते हैं, नोबेल्स की तरफ चलते हैं, तो नोबेलिटी में किंग और किंग के अलावा जो भी हाई पोजीशंस लोग होते थे, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में बिलोंग करते थे, या फिर किंग के जो फ्रेंड सर्किल में लोग होते थे, उनको नोबेल्स कहा गया। और थर्ड स्टेट की अगर हम बात करते हैं तो थर्ड स्टेट बाकी जितने लोग बसते हैं, लाइक बिजनेसमैन आपके, तो थर्ड स्टेट की हम बात कर रहे थे, तो थर्ड स्टेट में आपका सारे लोग मर्चेंट, प्रोफेशनल, पीजेंट्स सारे आ जाते हैं। तो ये था फ्रांस का सोशल डिवीजन। तो अब हम बात करते हैं तीसरे रीजन की, इकोनॉमिकल पोजीशन की बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखा जाए तो फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट के जो लोग थे, जिसका मतलब आपका क्लर्जी और नोबिलिटी की अगर बात करें तो ये बहुत ही लग्जरियस लाइफ जी रहे थे। लेकिन जो थर्ड स्टेट था आपका, थर्ड स्टेट में मीन्स हम जिसकी बात करें कि जिसमें बिजनेसमैन आते थे, प्रोफेशनल आते थे, पीजेंट्स आते थे। सो थर्ड स्टेट में आपके मर्चेंट, मर्चेंट्स के अलावा बिजनेसमैन, बिजनेसमैन के अलावा आपके पीजेंट्स, पीजेंट मीन्स यहाँ पर उनको फार्मर्स या किसान से ले सकते हैं। तो अब आपको बता दे बता देता हूँ कि ये जो थर्ड स्टेट है, जितना भी टैक्स पे कर रहे थे ये सिर्फ थर्ड स्टेट वालों को ही पे करना पड़ता था, जबकि जो आपके फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोग थे ये इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रांग थे और इनको लग्जरियस लाइफ मिलती थी जीने के लिए, जबकि जो थर्ड स्टेट के लोग थे वो कहीं ना कहीं आपका बहुत हार्डशिप में जी रहे थे। तो स्टूडेंट्स, अभी हमने आज के इस टॉपिक में या इस चैप्टर में जो चीज़ें कवर की उसके बारे में एक बार फिर से मैं रिवीजन आपको करा दूं कि आज हमने फ्रांस the French revolution में फ्रांस की लोकेशन की बात की, रेवोल्यूशन क्या है इस बारे में बात की, French Revolution में मीन्स उसका टाइम पीरियड क्या था वो बात की, और इसके अलावा वहाँ पर फ्रांस में जो कंडीशन थी मीन्स वहाँ पर पॉलिटिकल सिचुएशन क्या थी, वहाँ इकोनॉमिकल कंडीशन क्या थी और वहाँ पे सोशल कंडीशन क्या थी, इसकी बात की। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलें ताकि आपको नई नई जानकारियाँ मिलती रहें इस चैनल के थ्रू। तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।